कि सेना के एक हेलीकॉप्टर आज क्रैश हुआ, एक कल क्रैश हुआ, लेकिन खबरों को ज्यादा मोल नहीं दिया जाता। लेकिन आज उसी वजह से हमने एक बड़ी हानि को झेला है। आज हमारे देश की सेना का सुप्रीम कमांडर इस चीज का शिकार हुआ है। आज एक और helicopter crash होता है और CDS Bipin Rawat साहब हमारे बीच में नहीं रहते। लेकिन अब सवाल उठेंगे, अब जांच की बात की जा रही है, लेकिन ये जांच पहले क्यों नहीं बैठाई गई?
जी।
लगातार जब हेलीकॉप्टर्स क्रैश हो रहे थे, ये कोई छोटा मोटा मसला नहीं कहा जा सकता, ये आम बात नहीं कही जा सकती। लोग कहेंगे कि आम बात है, हेलीकॉप्टर्स क्रैश हो जाते हैं, हो जाती है नेचुरल चीजें, ऐसा नहीं होता। हम अगर वीवीआईपीज की सुरक्षा नहीं दे सकते, क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री भी हेलीकॉप्टर्स पर सफर करते हैं, हमारे देश के गृह मंत्री भी हेलीकॉप्टर पर सफर करते हैं, हमारे देश के जो अन्य सेना अध्यक्ष हैं, आईएफ के अध्यक्ष, वो सब लोग हेलीकॉप्टर पर सफर करते हैं। अगर हम लोग इस प्रकार की सुरक्षा नहीं दे सकते, वीवीआईपीज को सुरक्षा नहीं दे सकते, जो लोग देश को चलाने का काम करते हैं, जो लोग सेना के अध्यक्ष हैं, अगर उनको सुरक्षा नहीं दी जा सकती और हर वक्त अगर वो इस रिस्क के साथ जी रहे हैं, तो फिर ये ठीक नहीं है एक देश के लिए।
बिल्कुल कावेंद्र, और इसीलिए कहीं ना कहीं बार बार यही सवाल उठ रहा था कि जिस तरह से आप भी कह रहे थे कि जांच जो है वो होनी चाहिए, इस मामले में तो जांच हो जाएगी, लेकिन पहले के मामलों में भी जांच कहीं ना कहीं होनी चाहिए। और इस मामले में जो आज की घटना के बारे में जांच होगी, एक बड़ी बात यह है कि आखिर वजह क्या है वो निकलकर जब सामने आएगी तब देखा जाएगा कि आखिर इस तरह के हादसे होते क्यों। क्योंकि देखिए कई अभी तक कुछ भी स्थिति साफ नहीं है कि किस वजह से यह हादसा हुआ। अगर वहां के तमिलनाडु के जहां पर कुन्नूर में हादसा हुआ, वहां के स्थानीय लोगों की बात की जाए तो स्थानीय लोग बता रहे हैं कि हेलीकॉप्टर में पहले आग लग चुकी थी, बाद में वो क्रैश हुआ। तो ऐसे में कहीं ना कहीं मिक्स रिएक्शंस और मिक्स बयान जो है वो सामने आ रहे हैं। अभी स्थिति कहीं भी साफ नहीं दिख पा रही है।
जी बिल्कुल, मिक्स रिएक्शन सामने आ रहे हैं, हर किसी का अपना अपना कमेंट है, स्थानीय लोग अपनी बात कह रहे हैं, जो ऊपर ऑफिसर्स लोग हैं वो अपनी बात कह रहे हैं, अधिकारियों के अपने बयान हैं, लोकल रिपोर्टर्स के अपने बयान हैं, स्थानीय लोगों के अपने बयान हैं। लेकिन पारुल, अब जांच की बात की जा रही है, अब जांच में ही ये साफ हो सकेगा कि क्या हुई थी घटना की मुख्य वजह क्या थी, किस वजह से ये पूरा जो क्रैश हुआ वो किस वजह से हुआ। लेकिन देश के सामने जो तस्वीरें आई वो दरअसल क्रैश के बाद की आई, और क्रैश के बाद की जो तस्वीरें थी वो बहुत कुछ साफ कर रही थी।
जी
जिस तरीके से विमान पूरी तरह से खत्म हो चुका था, उसके टुकड़े नजर आ रहे थे, लोहे के।
बिल्कुल बिल्कुल, वो तस्वीरें देखकर ही कावेंद्र समझ आ रहा था कि आखिर क्या हुआ होगा वहां पर।
जी बिल्कुल, वही मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं कि तस्वीरें देश के सामने दरअसल हादसे के बाद की आती हैं और किस तरीके की वो तस्वीरें थी, प्लेन के टुकड़े नहीं मिल रहे थे, जो हेलीकॉप्टर थे उसके टुकड़े नहीं मिल रहे थे, तो ऐसे में लोगों के साथ क्या कुछ हुआ होगा इसका अंदाजा लगाया जा सकता था। लेकिन देश के साथ आज बहुत बुरा हुआ है, इससे कोई मना नहीं कर सकता।
बिल्कुल कावेंद्र, और क्या देखिए अब जो है ये पुष्टि तो कर दी गई है कि Bipin Rawat नहीं रहे, तो क्या अभी तक इस बारे में आपके पास कोई अपडेट या जानकारी आ पाई है कि कब तक उनके पार्थिव शरीर को लाया जाएगा, कब अंतिम संस्कार किया जाएगा, इसको लेकर कुछ अपडेट?
जी बिल्कुल पारुल, अभी तक इस चीज की कोई जानकारी निकलकर सामने नहीं आई है, लेकिन हाँ अभी का फिलहाल जो सबसे बड़ा अपडेट है, जिस पर मिक्स रिएक्शंस चल रहे हैं, जिस पर मीटिंग्स चल रही है, जिस पर हाई लेवल बातचीत चल रही है, चर्चाओं का दौर गर्म है, पूरे देश में इस चीज पर बातचीत चल रही है। तो जब तक ये सब कुछ ठंडा नहीं हो जाता तब तक अगला अपडेट मुझे नहीं लगता कि इससे पहले आने वाला है, क्योंकि पीएमओ में भी मीटिंग चल रही है, होम मिनिस्ट्री में भी मीटिंग चल रही है, बाकी तमाम जगहों पर मीटिंग्स का दौर चल रहा है।
जी
किस तरीके से बातों को देश के सामने रखना है, किस तरीके से देश के सामने आना है, यह सब भी अहम हो जाता है, क्योंकि कहीं ना कहीं कयास लगाए जा रहे हैं कि रक्षा मंत्री देश के सामने जरूर आएंगे, प्रधानमंत्री मोदी भी देश के सामने आ सकते हैं, क्योंकि सेना के सबसे वरिष्ठ अधिकारी, सबसे टॉप सीटेड अधिकारी की यह मौत का मामला है।
बिल्कुल बिल्कुल कावेंद्र, और देखिए जिस तरह से आप भी कह रहे थे कि बैठक जो है वो लगातार चल रही है, सीसीएस की बैठक भी साढ़े छह बजे यानी कि शुरू हो चुकी है, वो प्रधानमंत्री आवास पर ये बैठक होनी थी वो भी शुरू हो चुकी है। तो ऐसे में जब कल रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह संसद में जो बयान देने के लिए आएंगे इस पूरी घटना को लेकर, तो कहीं ना कहीं ये समझा जा सकता है कि उसी की तैयारी की जा रही है और कल रक्षा मंत्री सभी सवालों का जवाब देते हुए वहां पर नजर आएंगे कि किस तरह से वहां पर यह हादसा हुआ, कि कहाँ चूक रही, कि क्या वजह रही, ये सब जो तस्वीर है वो साफ हो सकती है।
जी बिल्कुल, सबसे पहले देखिए पारुल, ये कहा जा रहा था कि रक्षा मंत्री सदन में आएंगे और पूरी बात को रखेंगे। ये दोपहर की घटना है, दोपहर की बात है, जब दोपहर में कहा गया था कि रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह अब संसद भवन पहुंच चुके हैं और सदन के माध्यम से देश को संबोधित करेंगे, लेकिन उसके बाद ये कहा गया कि राजनाथ सिंह वहां से निकल चुके हैं। वहां से निकल ले जब राजनाथ सिंह, तो ये बात आई सामने कि राजनाथ सिंह चाहते हैं कि पहले सारे तथ्यों को बिल्कुल सही तरीके से वेरीफाई कर लिया जाए, किस वजह से घटना हुई, कितने बजे घटना हुई, कैसे क्या कुछ हुआ, क्या हालात हैं, सब पर एक बार सही से वेरिफिकेशन हो, सब पर सही से जांच की जा सके, उसके बाद फिर देश को संबोधित किया जाए। तो ऐसे में अभी क्या कुछ चल रहा है, अभी दरअसल वेरिफिकेशन चल रहा है, अभी दरअसल बातचीत चल रही है कि किस वजह से घटना हुई, कहां पर क्या कमी थी, क्या कुछ था, सब टटोलने की, सारी बातों को सामने लाने की तमाम कोशिशें की जा रही हैं। और जब सब एक बार सब कुछ साफ हो जाएगा, उसके बाद राजनाथ सिंह बिल्कुल जरूरी है कि वो देश के सामने आकर देश पर अपनी बात रखेंगे।
बिल्कुल कावेंद्र, देखिए लगातार आप ये जानकारी तो दे रहे हैं कि राजनाथ सिंह किस तरह से बात रखेंगे, क्या कुछ अभी चल रहा है, लेकिन अगर वहां की बात की जाए कुन्नूर की, जहां पर ये पूरा हादसा हुआ है, शायद समय जो है कावेंद्र इसलिए लग रहा है क्योंकि जो एरिया था कुन्नूर, जिस जगह ये हादसा हुआ है वो काफी एक तो दूर दराज वाला एरिया था, ऊपर से जंगल बहुत ज्यादा घने वहां पर बताए जा रहे हैं, तो कई कई घंटे तो वहां पर अधिकारियों को पहुंचने में ही लग गए, तो इसीलिए शायद स्थिति अभी तक साफ नहीं हो पा रही है।
जी बिल्कुल पारुल, ये जो इलाका था ये दरअसल एक, मैं आपको बता दूं कि पूरा का पूरा डेंस फॉरेस्ट का इलाका है, पूरा का पूरा जो एरिया है वो पूरा फॉरेस्ट से घिरा हुआ है। तो ऐसे में ये चीज बड़ी अहम हो जाती है कि जो फॉरेस्ट इलाका है वहां पर ये घटना होती है, पूरी दुर्घटना वहां पर होती है।
जी
तो इसके बाद वहां पर सबसे पहले तो रेस्क्यू ऑपरेशन चलाना काफी मुश्किल था। आपको बता दूं कि वेलिंगटन एक जगह है जहां पर इनका कार्यक्रम था, जिस कार्यक्रम में गए थे, उसके बाद वापस आ रहे थे और ऐसे में हादसा हुआ। हादसा बिल्कुल डेंस फॉरेस्ट के ऊपर होता है, वहां पर विमान गिरता है, जो उनका हेलीकॉप्टर था वो गिरता है। सबसे पहले स्थानीय लोग पहुंचते हैं, उसके बाद मीडिया में खबरें आती हैं, फिर रेस्क्यू ऑपरेशन चलता है। इसके बाद लगातार हर किसी की नजर थी कि क्या अपडेट है, लेकिन हर कोई ऑफिशियल जो बयान आने थे उनको खंगाल रहा था, लगातार उस पर काम चल रहा था। लेकिन अब इस वक्त ये चीज साफ हो चुकी है कि जनरल बिपिन रावत साहब, CDS Bipin Rawat साहब अब हमारे साथ नहीं है।
जी चलिए ठीक है कावेंद्र, आप बने रहिए हमारे साथ, दोबारा मैं आपका रुख करूंगी। तो ऐसे में चलिए बिपिन रावत का अभी तक का सफर कैसा रहा वो आपको एक बार ग्राफिक्स के जरिए बता देते हैं कि अब तक बिपिन रावत का ये जो CDS बनने का सफर था वो किस तरह से रहा। तो ऐसे में बिपिन रावत का शौर्य भरा ये सफर 16 मार्च 1948 को पौड़ी गढ़वाल में उनका जन्म हुआ था। तो पौड़ी Uttarakhand से ताल्लुक रखने वाले बिपिन रावत थे, Uttarakhand में वो जन्मे थे। उसके बाद शिमला के सेंट एडवर्ड्स स्कूल से उन्होंने अपनी स्कूली पढ़ाई की थी। तो यानी शिमला से भी कहीं ना कहीं उनका नाता जो है वो रहा। नेशनल डिफेंस एकेडमी से उन्होंने स्नातक किया। तो कहीं ना कहीं जो उनकी शुरुआत हुई पहले से ही एक पिक्चर क्लियर थी माइंड में कि किस तरह से आगे बढ़ना है, किस तरह से कुछ करना है। 16 दिसंबर को सेना में नियुक्त किए गए थे वो। तो ऐसे में ये आपको हम उनका शौर्य भरा सफर दिखा रहे हैं कि क्या कुछ उन्होंने कहा। पहले नियुक्ति 11 गोरखा राइफल्स में उनकी हुई थी और आईएमए में स्क्वाड ऑफ ऑनर से उन्हें सम्मानित भी किया गया था। तो ये बिपिन रावत का शौर्य भरा सफर दिखा रहे हैं। पूर्वी भारत से लेकर कश्मीर तक तैनाती उनकी रही है। कहीं ना कहीं देश की सेवा में कोई कमी उन्होंने नहीं छोड़ी। भारत से लेकर कश्मीर तक तैनात वो हमेशा रहे। 1 सितंबर 2016 को सेना के उप प्रमुख उन्हें बनाया गया था। तो ऐसे में ये लगातार हम दिखा रहे हैं कि किस तरह से उनका सफर है। देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस बने, इसीलिए कहीं ना कहीं ये बहुत बड़ी बात और बहुत बड़ा दुख जो है वो कहीं ना कहीं आज भारत को मिला है और बहुत बड़ा लॉस भी कहीं ना कहीं है। 31 दिसंबर 2019 से CDS के पद पर वो थे। 3 साल का उनका कार्यकाल था, लेकिन अभी तक वो 2 साल का अपना कार्यकाल ही पूरा कर चुके, कर सके थे। तो ऐसे में ये बिपिन रावत का शौर्य भरा सफर हमने आपको दिखाया कि किस तरह से उन्हें, उन्होंने देश को अपनी सेवा दी। Uttarakhand से ताल्लुक रखते हैं वो। आपको बता दें कि 16 मार्च 1948 को पौड़ी गढ़वाल में उनका जन्म हुआ था और इसीलिए Uttarakhand में भी काफी हलचल इस समय देखी जा रही है। जानकारी ये भी मिल रही है कि Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी कल उनके पौड़ी वाले आवास पर जाएंगे, पौड़ी वाले घर पर जाएंगे, क्योंकि देखिए लगातार जो हलचल पूरे देश में दोपहर से ही देखने के लिए मिल रही थी, तो उसके बाद लगातार जो है बड़े-बड़े नेताओं का आना जाना उनके आवास पर शुरू हो गया था। ऐसे में नेशनल डिफेंस एकेडमी से उन्होंने जो है शुरुआत की थी। 16 दिसंबर को सेना में उन्हें नियुक्त किया गया था। ये उनका सफर हम दिखा रहे हैं। और साथ ही आपको ये भी बता दें कि भारत से लेकर कश्मीर तक में उन्होंने अपनी सेवा दी है, तैनात वो रहे थे। पहली नियुक्ति 11 गोरखा राइफल्स में उनकी हुई थी। आईएमए में स्क्वाड ऑफ ऑनर से सम्मानित उन्हें किया गया था।
पूर्वी भारत से लेकर कश्मीर तक वो तैनात रहे। ऐसे में काफी अहम इसलिए माना उनका सफर जा रहा है क्योंकि पहले भारत के CDS जो हैं वो बनाए गए थे। 1 सितंबर 2016 को सेना के उप प्रमुख उन्हें बनाया गया था, उप प्रमुख वो बने थे 2016 में 1 सितंबर को, और उसके बाद देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस वो बने, यानी कि पहले देश के CDS Bipin Rawat को ही बनाया गया था। 3 साल का उनका ये कार्यकाल था जिसमें सिर्फ और सिर्फ वो अपने कार्यकाल के 2 साल ही पूरे कर पाए थे। किसी को उम्मीद नहीं थी, किसी को नहीं पता था कि अचानक से एक दिन ये खबर आएगी कि इस तरह से उनका helicopter crash हो गया और अचानक से शाम होते होते वो खबर जो है उनकी निधन की खबर में तब्दील जो है वो हो जाएगी। और कहीं ना कहीं इसीलिए लगातार हम आपको बता रहे हैं कि पूरे देश में इस समय एक बड़ी हलचल देखी जा रही है। तमाम जो नेता हैं वो श्रद्धांजलि देते नजर आ रहे हैं, चाहे राहुल गांधी हो, राजनाथ सिंह हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी श्रद्धांजलि जो है वो उन्हें दी है। एक बार फिर से हमारे डिप्टी एडिटर कावेंद्र चौहान का रुख करना चाहूंगी मैं। कावेंद्र, देखिए अभी हम दिखा रहे थे कि कैसा शौर्य भरा सफर डिफेंस CDS Bipin Rawat का रहा है, तो ऐसे में जो सेवा है उन्होंने देश के लिए बहुत ज्यादा की है, पूर्वी भारत से लेकर कश्मीर तक उन्होंने देश को अपनी सेवा दी है।
पूरा जीवन शौर्य भरा रहा। आपको बता दूं कि म्यांमार में जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई, इसके बाद जितनी भी देश में सर्जिकल स्ट्राइक हुई, जिनसे देश ने कहीं ना कहीं ये मैसेज देने का कोशिश किया कि ये नया भारत है, अब ये पीछे नहीं हटेगा, ये घुसकर मारेगा। तो इसके पीछे कहीं ना कहीं पूरा क्रेडिट जनरल बिपिन रावत साहब को ही जाता है। आपको बता दूं कि कारगिल के युद्ध के बाद से लगातार मांग चल रही थी कि तीनों जो सेनाएं हैं, जो तीनों टुकड़ियां हैं, इनके ऊपर भी एक सेटिंग में एक लीडर होना चाहिए जो तीनों के ऊपर होगा। ऐसे में लगातार बातें चलती रही, चर्चा होती रही, लेकिन पहले CDS देश के बनाए गए कौन? जनरल बिपिन रावत। तो ये शौर्य भरी जो उनकी गाथा थी, जो उनका पूरा करियर था, इतना शौर्य भरा था, इसलिए पहला CDS बनने का सौभाग्य प्राप्त हुआ जनरल बिपिन रावत को।
जी
लेकिन इसके बाद आज जो कुछ हुआ उसने देश को गमगीन कर दिया। आपको बता दूं कि तीन साल का कार्यकाल था, दो साल का पूर्ण हो चुका था, एक साल का बाकी था। एक साल के कार्यकाल में क्या कुछ उन्होंने सोचा होगा, किस तरीके से सेना को और मजबूत करना है, किस तरीके से नए भारत की तस्वीर को और ज्यादा साफ करना है, कहीं ना कहीं उन सपनों का आज अंत हुआ है। कहीं ना कहीं सेना को जितनी बड़ी क्षति हुई है, जो एक्शन प्लान्स थे, जो हम कुछ करने जा रहे थे, एक साल के भीतर जिस तरीके से हम अपना स्वरूप बदलने जा रहे थे, हम एक सेना के तौर पर, इंडियन Army के तौर पर कितना बदलाव करने जा रहे थे, हम कितने ज्यादा मॉडिफिकेशंस करने जा रहे थे, उसको लेकर जो एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया था जनरल बिपिन रावत की तरफ से, कहीं ना कहीं उस सपने का आज अंत हुआ है।
जी
यह सिर्फ एक व्यक्ति का अंत नहीं है, एक व्यक्ति के जीवन का अंत नहीं है, बल्कि पूरी भारतीय सेना ने जो कुछ करने जा रही थी अगले एक साल में, जो कुछ उन्होंने सोचा था, उस सभी चीजों का अंत है। आपको बता दूं पारुल कि इसके बाद से लगातार अब प्रतिक्रियाएं आना भी शुरू हो चुकी हैं। राष्ट्रपति ने कहा है कि देश ने एक सपूत को खो दिया।
जी
वहीं प्रधानमंत्री मोदी ने दुख जताया और कहा है कि एक असाधारण योद्धा को आज खोया है। इसके बाद अब गृह मंत्री का भी बयान आया है, जेपी नड्डा भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, उनका भी बयान आ चुका है। तो लगातार बयान भी आने शुरू हो चुके हैं। राहुल गांधी ने भी दुख जताया। इसके साथ ही एक और चीज जो ब्रेकिंग खबर है इस वक्त अपने दर्शकों को बता दें पारुल की कल जनरल बिपिन रावत और इसके साथ ही उनकी जो पत्नी है, धर्म पत्नी है, दोनों के शवों को कल दिल्ली लाया जाएगा।
जी।
तो यह बड़ी खबर इस वक्त निकलकर सामने आ रही है कि जनरल बिपिन रावत साहब और उनकी धर्म पत्नी दोनों ही जो स्वर्गीय हैं, उन दोनों के शव को कल दिल्ली लाया जाएगा। पारुल।
जी बिल्कुल कावेंद्र, और देखिए ये जानकारी तो आपने पहुंचा दी कि कल दोनों के पार्थिव शरीर को दिल्ली लाया जाएगा, उसके बाद जो है अंतिम संस्कार की प्रक्रिया जो है वो शुरू की जाएगी। लेकिन कहीं ना कहीं देखिए जन्म जो बिपिन रावत का हुआ वो पौड़ी गढ़वाल में हुआ, यानी Uttarakhand से ताल्लुक रखने वाले बिपिन रावत थे। तो ऐसे में एक बड़ी हलचल जो है शाम से ही Uttarakhand में भी देखी जा रही थी। तमाम जो नेता हैं वो बिपिन रावत के जो पौड़ी गढ़वाल वाला घर था वहां पर पहुंच रहे थे। ऐसे में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी कल वहां पर उनके घर पर जाएंगे। तो कहीं ना कहीं शोक की लहर एक Uttarakhand में भी देखने के लिए मिल रही है।
जी बिल्कुल पारुल, Uttarakhand जो है वो दरअसल देवभूमि तो है ही है, इसके साथ शूरवीरों की भी भूमि है। एक शूरवीर नहीं, ऐसा Uttarakhand ने हजारों लाखों की संख्या में इस देश को शूरवीर दिया।
जी
आपको बता दूं कि Uttarakhand में जन्मे जनरल बिपिन रावत साहब, उनकी जो शौर्य गाथा है जब लिखी जाएगी तो उसमें Uttarakhand का भी जिक्र किया जाएगा। तो आज देवभूमि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि गर्व महसूस कर रही होगी कि एक सपूत खो तो दिया, लेकिन देश का नाम जो उसने पूरे विश्व में, पूरी दुनिया में जो भारतीय सेना का नाम जो ऊंचा किया, उसके लिए आज जरूर कहीं ना कहीं गर्व महसूस कर रही होगी। पारुल।
बिल्कुल कावेंद्र, और इसीलिए देखिए तमाम जगह से जो है प्रतिक्रियाएं भी लगातार सामने आ रही हैं। ऐसे में आप भी बता रहे थे कि राष्ट्रपति ने क्या कुछ कहा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कुछ कहा, गृह मंत्री ने कहा। तो देखिए कहीं ना कहीं जिस तरह से आप भी लगातार बता रहे हैं कि कितना योगदान उनका देश में रहा, देश के लिए रहा, लेकिन कहीं ना कहीं एक लॉस इसलिए भी है जिस तरह से आपने बताया कि जो चीज़ें हम करने वाले थे, भारत जो आगे बढ़ने वाला था, ब्लूप्रिंट जो उनकी तरफ से तैयार किया गया था, वो कहीं ना कहीं इफेक्ट बहुत ज़्यादा होगा। ऐसे में इसीलिए देखिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये ट्वीट में लिखा है कि आज देश ने एक बहादुर सैनिक को खो दिया है।
जी बिल्कुल पारुल, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती कि जो कुछ सोचा गया होगा, जो कुछ एक्शन प्लान्स चल रहे होंगे, किस तरीके से सेना में अगले एक साल में क्या कुछ बदलाव कर रहे हैं, क्या चीज़ हमारी स्ट्रेटजी रहेगी, हमारे बाकी जो पड़ोसी मुल्क हैं जिनके साथ हमारा झगड़ा चल रहा है उनके साथ हम किस तरीके से पेश आएंगे, चाइना के साथ हमारा क्या कुछ एक्शन प्लान रहेगा, पाकिस्तान के हमारे साथ क्या कुछ एक्शन प्लान रहेगा, इसका जो मेन जो एजेंडा जो सेट करते होंगे वो जनरल बिपिन रावत साहब, क्योंकि CDS के पद पर थे इसलिए वही करते थे। तो अगले एक साल में क्या कुछ होने वाला है वो तस्वीर कहीं ना कहीं उनके पास ही थी। तो आज जनरल बिपिन रावत साहब को जो देश ने खोया है, तो कहीं ना कहीं हमने उस देश में, इस देश में जिस तरीके से जो बदलाव होने जा रहे थे उन सभी बदलावों को भी खो दिया है, उन सभी बदलावों का भी अंत है और इस क्षति से बाहर निकलने में देश को कुछ समय लगेगा। और ये जरूर बात करने योग्य बातें हैं यहां पर पारुल कि हम क्यों नहीं अपनी चीजों को इतना ज्यादा बेहद ठीक कर पाए, हम क्यों नहीं अपनी व्यवस्थाओं को इतना ठीक कर पाए कि आज एक वीवीआईपी।
जी
की सिर्फ इस वजह से मौत हो जाती है क्योंकि एक helicopter crash हो जाता है।
जी
helicopter crash हो जाता है। आज हम इस आधुनिकता के दौर में जी रहे हैं, आज हम टेक्नोलॉजी की बात करते हैं, तो वो क्या टेक्नोलॉजी की बात करेंगे हम जब एक हेलीकॉप्टर को हम इतना सेफ नहीं बना सकते, इतनी सेफ्टी प्रोवाइड नहीं कर सकते कि वो चलते उड़ते और एक वीवीआईपी को जब वो लेकर जा रहा है जिसमें दो ब्रिगेडियर लेवल के अधिकारी बैठे हैं और तमाम अधिकारी बैठे हैं, चौदह लोग बैठे हुए हैं, और ऐसा अगर हेलीकॉप्टर भी क्रैश हो सकता है तो क्या सेफ्टी की बातें निराधार नहीं है? क्या टेक्नोलॉजी की बातें निराधार नहीं है? तो इन सब चीजों पर भी बात करने की जरूरत है पारुल।
बिल्कुल बिल्कुल कावेंद्र, इसीलिए कहीं ना कहीं लापरवाही भी इसको कहा जाएगा, क्योंकि देखिए जैसे पहले मैंने पहले भी कहा कि देखिए हम जो हैं हमारे सैनिकों के लिए, हमारे सेना के लिए बड़े-बड़े विमान जो हैं वो उन्हें भारत सरकार की तरफ से दिए जा रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये चीज़ें भी ध्यान देने वाली हैं कि किस तरह से जो हेलीकॉप्टर्स हैं वीवीआईपीज़ के लिए हैं उनमें किस तरह की खराबी आ सकती है या क्या कुछ उनके लिए किया जा सकता है। कहीं ना कहीं लापरवाही वाली चीज़ भी कह सकते हैं इसको।
जी बिल्कुल पारुल, देखिए अब हम कितनी भी बातें कर लें, अब बातें होंगी और बातें होंगी तो फिर आंकड़े खुलेंगे, तस्वीरें खुलेंगी, तरह तरह की बातें बताई जाएंगी, स्टैट्स पेश किए जाएंगे। ऐसे में हम बता दें आपको कि जो हेलीकॉप्टर था एमआई जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसमें सबसे पहले आपको बताया जाएगा कि उसमें ट्विन टैंक्स थे, बताया जाएगा कि ट्विन इंजन्स थे, फिर बताया जाएगा कि इन इन सुरक्षा की जो चीजें थी उनसे लैस था। उसके बावजूद अगर हादसा होता है तो कहीं ना कहीं कोई तो जिम्मेदार है, जिम्मेदारियों से भागा नहीं जा सकता, क्योंकि अगर helicopter crash हो रहा है जिसमें अगर बिपिन रावत साहब चल रहे हैं, अगर वो helicopter crash हो सकता है तो कल को प्रधानमंत्री जिस हेलीकॉप्टर से चलते हैं वो भी क्रैश हो सकता है, गृह मंत्री जिस हेलीकॉप्टर से चलते हैं तो वो भी क्रैश हो सकता है।
जी
मतलब इस देश की जो नेशनल सिक्योरिटी है, इस देश की जो पूरी की पूरी जो सरकारें हैं वो सब कहीं ना कहीं रिस्क के फैक्टर पर चल रही हैं।
बिल्कुल कावेंद्र, रिस्क के फैक्टर पर तो हैं। एक तरफ तो हम इतने आप, अपने आप को जो है वो शक्तिशाली समझते हैं कि हम दुश्मन देश को पूरा मुंह तोड़ जवाब देंगे और उनको उन पटकनी भी देकर आएंगे दूसरे देश में घुसकर, जिस तरह से सर्जिकल स्ट्राइक भारत की तरफ से की गई थी। लेकिन कहीं ना कहीं इस और भी ध्यान देना बहुत जरूरी है कि हम दुश्मन देश के लिए तो तैयार हैं, अपने लोगों के लिए भी हमें तैयार रहने की जरूरत है बहुत ज्यादा।
जी बिल्कुल, दुश्मन देश के लिए तो हम हमेशा से तैयार थे, उसके पीछे तो कोई कमी नहीं थी, और उसके पीछे वजह जो मुख्य थी वो ये थी कि हमारे देश के जो सैनिक हैं उनकी शौर्यता पर कभी सवाल ही नहीं उठ सकता। लेकिन क्या हमारे देश के भीतर क्या जो चीजें हैं, जो व्यवस्थाएं हैं वो इतनी ठीक हैं, इतनी सुदृढ़ हैं कि उन पर उन पर विश्वास किया जा सकता है? आज जो कुछ हुआ है CDS Bipin Rawat जी के साथ, पूरा देश गमगीन है, पूरा देश जो है नाराज है, उदास है, और पूरा देश आज एक ही बात कह रहा है कि ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं हुआ।
जी चलिए ठीक है कावेंद्र, आप बने रहिए मेरे साथ।
और
अब मैं फिर से आपका रुख करूंगी, लेकिन डिफेंस एक्सपर्ट बीएन नौटियाल हमारे साथ यहाँ पर जुड़ चुके हैं। बीएन नौटियाल जी, किस तरह से आप बिपिन रावत को आज याद कर रहे हैं?
देखिए, मन बहुत भावुक है। आज हमने chief defence staff general Bipin Rawat, एक योद्धा, एक शेर, एक जाबाज, एक धुरंधर को खो दिया है।
जी
वो योद्धा, वो जनरल रावत जिसने सेना को उस मुकाम पर पहुंचाया जिस मुकाम पर पहुंचाने की जरूरत थी।
जी
चाइना और पाकिस्तान जो आज अंदर दुबके हुए हैं, उसका कारण, उसका नेतृत्व जनरल बिपिन रावत कर रहे थे। तीनों सेना, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, इनको बांध कर चलना, इनसे समागम करना, इनका, इनके साथ संयोजन करना, ये उनकी शैली थी।
जी।
और भारत सरकार ने एक सही आदमी को चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाया।
जी।
आज जो हमारे बीच नहीं है, हम सोच भी नहीं सकते। अभी ऐसा लगता है कि यह खबर गलत होगी, क्योंकि वो जाबाज देश का नुकसान तो किया उसने, पर हम उत्तराखंडों का दिल भी रुला गया।
जी।
और सबसे बात है कि अपनी धर्म, अपने धर्मपत्नी के साथ वो चले गए और उनके साथ जो तेरह जो जाबाज, उनमें से एक गुरु कैप्टन वरुण सिंह अभी जिंदगी की मौत, मौत की जिंदगी वो अभी लड़ रहे हैं।
जी।
हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि दिवंगत आत्मा को शांति दे और देश विचलित ना हो। जनरल बिपिन रावत जैसे योद्धा हमारे पास भरमार हैं।
जी।
आज इन योद्धाओं की वजह से आज चाइना दुम दुबाए बैठा हुआ है।
जी।
पर एक चीज हमेशा याद रखना है कि इन शेरों को, इन वीरों को, इन शहीदों को हम कभी ना भूलें। हम हमेशा उनके सामने नतमस्तक रहें। हम हमेशा ये याद रखें कि इन्होंने अपना सब कुछ दे करके, अपना आज दे के हमारा कल और भविष्य संवार दिया है।
जी।
और सैनिक का जज्बा यही है, वो देश के लिए जान देता है। जनरल रावत वेलिंगटन ड्यूटी पे जा रहे थे, स्टाफ कॉलेज में लेक्चर देने जा रहे थे, उस समय ये दुखद हादसा हुआ।
जी।
पूरा देश गमगीन है, हम सब भावुक हैं, आंसू हैं, मन बहुत व्याकुल है। ऐसा सोच रहे हैं कि ये गलत हो, पर है ईश्वर, जब समय आता है तो सारे
बिल्कुल बी एन नौटियाल जी, यकीन कर पाना हर किसी के लिए मुश्किल है। हर कोई यही सोच रहा है कि शायद कुछ देर बाद कुछ ऐसी खबर सामने आ जाए जो ये जिसमें ये कहा जाए कि ये गलत खबर है, ये गलत जानकारी दी गई, लेकिन ये बेहद दुखद खबर है। और ऐसे में हमारे डिप्टी एडिटर कावेंद्र चौहान भी हमारे साथ यहाँ पर बने हुए हैं। कावेंद्र
जी पारुल, जैसा कि आपने कहा बिल्कुल सही बात है, आपने बड़ा गमगीन स्वर में एक बात कही।
जी, कावेंद्र बी एन नौटियाल भी डिफेंस एक्सपर्ट हमारे साथ यहाँ पर बने हुए हैं।
अच्छा, नौटियाल साहब बने हुए। नौटियाल साहब, मैं एक चीज आपसे कहना चाहता हूं कि दुखद खबर है, बड़ी दुख की खबर है, लेकिन साथ ही साथ अगर मैं गलत नहीं हूं तो शौर्यवीर जो लोग होते हैं, जो शूरवीर लोग होते हैं, इनका कभी अंत नहीं होता।
हाँ हाँ
क-, बिपिन रावत साहब के बारे में तो सदियों तक किताबों में लिखा जाएगा, इतिहास के पन्नों में पढ़ा जाएगा इनकी शौर्य गाथाएं।
बिल्कुल सही, अमर है, वो अमर हो गए। बिल्कुल बिल्कुल।
नहीं, बिल्कुल सही है। हमें दुख इस बात का है कि इस ग्यारह को देहरादून आने वाले थे I I M A की पासिंग आउट परेड में। दुख इस बात का है कि आदमी अपनी ड्यूटी करते करते चला गया और अपनी धर्मपत्नी भी उनके साथ गई है। बस यही है कि सभी लोग अपने आप को संभाल के रखें और जो सेना को जो मुकाम, सेना को जो उद्देश्य से, सेना को ऊंचाई पर वो ले गए, हम सब सैनिक मिल करके उस मुकाम को, उस जाबाजी को याद रखें और ये ध्यान रखें कि दुश्मनों को चक्रव्यूह में लाने का जो काम बिपिन रावत ने किया था वो ऐसा ही चलता रहे।
जी बहुत बहुत शुक्रिया नौटियाल साहब हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो इस वक्त जो देश तस्वीरें देख रहा है, पारुल और हम जो चीजें आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं वो दरअसल ये है कि देश में इस वक्त दुख का माहौल है और दोपहर बारह बज के दस मिनट के बाद से ये जो लहर थी पूरे देश में दौड़ने लगी थी और अब साफ हो चुका है कि हमारी भारतीय सेना का सुप्रीम कमांडर जो है वो हमारे बीच नहीं रहा, वो ऊपर आसमान में तारों के बीच है, स्वर्ग में है। लेकिन एक वो चीज बताकर गए हैं कि शौर्य गाथाएं शूरवीरों की कभी भी थमती नहीं है, कभी भी रुकती नहीं है और ये शौर्य गाथा इसी तरह निरंतर चलती रहेगी, बदस्तूर जारी रहेगी और हमारी भारतीय सेना का जो गौरव है, जो शौर्य का इतिहास है, वो इसी तरह चलता रहेगा, इसी तरह जारी रहेगा। आज जो कुछ हुआ बहुत दुखद खबर, हम सभी दुखी हैं, भारतीय सेना दुखी और इसके साथ 135 करोड़ जो देशवासी हैं सब दुखी हैं। लेकिन CDS का जो इतिहास था, बिपिन रावत ने जो कुछ इस देश को दिया है वो कभी रुक नहीं सकता, कभी उसको टोका नहीं जा सकता। पारुल।
बिल्कुल बिल्कुल कावेंद्र, और इसीलिए लगातार जो है इस तरह की बातें सामने आ रही हैं कि यकीन कर पाना बेहद मुश्किल अभी सभी के लिए हो रहा है कि बिपिन रावत इस समय नहीं हमारे बीच रहे हैं। कावेंद्र, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो ऐसे में लगातार हर एक पल पल की अपडेट लगातार हम आप तक पहुंचा रहे हैं कि किस तरह से दोपहर बारह बजे के बाद से ये हादसा हुआ और उसके बाद से लेकर अब के अब तक जो कुछ हुआ लगातार एक एक अपडेट हमने आप तक पहुंचाई। एक जिम्मेदार चैनल होने के नाते हमने कोई जल्दबाजी जो है वो नहीं की कि पहले रेस में आगे पहुंचने के लिए हम कोई भी गलत खबर दिखाएं, लेकिन जिस तरह से जो बार-बार जानकारी आई वो भी लगातार हमने आप तक पहुंचाई। तो ट्वीट भी आपको लगातार दिखा देते हैं हम, जिस तरह से बताया तो जा रहा था कि किस तरह से ऐसे में आपको बता दें राजनाथ सिंह ने ट्वीट किया है, आज एक बेहद दुर्भाग्यपूर्ण हेलीकॉप्टर दुर्घटना में chief of defence staff general Bipin Rawat और उनकी पत्नी और 11 अन्य सशस्त्र बलों के जवानों के आकस्मिक निधन के से गहरा दुख हुआ है। उनका आकस्मिक निधन हमारे सशस्त्र बलों और देश के लिए एक अपूर्णीय क्षति है। तो राजनाथ सिंह की तरफ से ये ट्वीट किया गया है। लगातार आपको बता दें शोक की लहर जो है वो पूरे देश में देखी जा रही है और इसीलिए हर किसी को यकीन कर पाना मुश्किल हो रहा है कि बिपिन रावत हमारे बीच नहीं है, लेकिन सच यही है कि बिपिन रावत अब हम सब के बीच नहीं है इस दुनिया।